I want to thank StudyIQ.
I would like to thank StudyIQ team.
Big round of applause to the team, management and staff of StudyIQ.
सौ सालों तक जिंदा रहने के लिए आपको सौ सालों की लंबी उम्र की ज़रूरत नहीं है। ज़रूरत है तो एक ऐसे दिन की, कुछ ऐसे लम्हों की, कुछ ऐसे पलों की जहां पर आप एक ऐसा काम कर जाओ कि लोग, आने वाली पीढ़ियां आपको सौ सालों तक याद रखें। उल्हती नामू एक छोटे से गांव के अंदर में, जो कि पहले Ranchi district of Bengal presidency में विभाजन से पूर्व आता था और आज जो हमारा झारखंड का राज्य है उसमें जो चौबीस डिस्ट्रिक्ट है उसमें से एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर में छोटा सा गांव आता है। इसी छोटे से गांव में कैसे जन नायक का जन्म हुआ था जिसकी कीर्ति आज दुनिया भर में विद्यमान है। हम बात कर रहे हैं जन नायक और झारखंड की नॉर्थ ईस्ट और ईस्टर्न इंडिया की कई सारी ट्राइबल्स के बीच में एक भगवान का दर्जा दिए जाने वाले जननायक बिरसा मुंडा जी की। आज जब आप इस वीडियो को देख रहे हो तो उनके बर्थ की एक एनिवर्सरी है, एक सालगिरह है, जिसको मनाने के लिए, जिसको एक तरीके से आप कह सकते हो ट्रिब्यूट, श्रद्धांजलि देने के लिए प्रधानमंत्री साहब ने चौबीस हजार करोड़ रुपए की scheme for the welfare of the vulnerable tribes A K A the PVTGs of India launch किया है। जानेंगे कि पूरी स्कीम का स्कोप क्या है, मायने क्या है। आपके लिए general purpose of the examination UPSC के हिसाब से भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। अगर आप एस्पिरेंट नहीं हो तो भी ये जानकारी आपको ज़रूर कुछ प्रेर-, प्रेरणा, प्रेरणा दे सकती है कि आप ज़िंदगी में किसी भी फ्रंट पे हो, है ना, चाहे आप एज एस्पिरेंट यहाँ पर UPSC के मैदान में हो चाहे ना हो, आप लाइफ के किसी भी फ्रंट पे अगर एक लड़ाई को, कामयाबी की जो लड़ाई है, है ना, कामयाबी को प्राप्त करने की जो लड़ाई है उसको लड़ रहे हो, तो ये चीज़ आपको ज़रूर प्रेरणा देगी। और किस तरीके से सौ सालों बाद भी अगर आप देखते हो, जो डेथ थी बिरसा मुंडा जी की, वो नाइनटीन हंड्रेड के आसपास, नाइनटीन हंड्रेड में if I am not wrong वो हुई थी, है ना, महज पच्चीस साल की उम्र में। और आज हम जब भी आप बात कर रहे हैं तो एक सौ तेईस साल होने को, है ना, इस वीडियो को जब आप देख रहे हो फिर भी हम उन्हें याद कर रहे हैं। आपको पता होगा, आ, बीते वर्षों किस तरीके से पार्लियामेंट में एक म्यूजियम की स्थापना की गई बिरसा मुंडा जी के नाम पे, एक बड़ा सा स्टैचू भी आपको देखने को मिल रहा है, आ, लगाया गया हुआ है, है ना। और हम हर साल बिरसा मुंडा जी के जो कंट्रीब्यूशन है, जो उनका हीरोइज्म है, जो रियल हीरो एक पेट्रियट के तौर पे हम देश के देखते हैं, उसके तौर पे जो इनका कंट्रीब्यूशन है उसको हम इस दिन यानी कि आज पंद्रह नवंबर के दिन हर साल याद करते हैं। तो प्रधानमंत्री साहब ने जो सरकारी खजाना चौबीस हजार करोड़ रुपए का खोला है, इसके तहत क्या काम होना है और बेसिकली ये पीवीटीजीज होती क्या है, इसको इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे। Apart from all the other relevant information that is definitely going to help you in the GS.
करंट अफेयर्स का जो पार्ट है और अदरवाइज आपके ऑप्शनल के हिसाब से तो डेफिनेटली है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं और डिटेल्स को देखते हैं जो मैंने आपको अभी बताया। चौबीस हजार करोड़ की एक बजट है जिसको सेंक्शन किया गया specially for the welfare of socio economic development of the PVTGs in India, ठीक है। और जो ये पीवीटीजीज होती हैं इनका अगर आप नंबर देखते हो तो देश में लगभग पिछहत्तर, सेवेंटी फाइव ऐसे ट्राइबल ग्रुप हैं जिनको हम इस कैटेगरी में रखते हैं जो मैंने आपके लिए हाईलाइट की हुई है। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ सकता है कि सर ये आखिरकार जो पीवीटीजीज है, ऑलराइट, ये पीवीटीजीज होती क्या है, इनका मतलब क्या है पीवीटीजीज के नाम का, और इनके लिए अलग से ये बजट को हम यहाँ पर क्यों रख रहे हैं, है ना। तो इस डाउट को भी मैं आपके क्लियर कर देता हूं। यहां पर हम जान लेते हैं, let's have a white colour so that यहां पर परफेक्टली मैच कर जाए। जो पीवीटीजीज है इनका पहले तो फुल फॉर्म क्या होता है, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप। अब आज से लगभग पांच दशकों पहले एक कमेटी की स्थापना की गई थी और उस कमेटी ने, है ना, जिसको लीड कर रहे थे यूएन धेबर साहब। यूएन धेबर साहब ने देखा कि कुछ ट्राइब जो है आज़ादी के बाद जितनी सारी हमने स्कीम्स बनाई है उसका फायदा ले पा रही है, और उसका फायदा लेने की वजह से उनकी जो सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन है काफ़ी अच्छी है। They are very well balanced, well sound tribal groups, है ना, और उनका नंबर भी बढ़ रहा है और वो तरक्की भी कर रहे हैं। ऐसे ट्राइबल ग्रुप को उन्होंने एक टर्म के साथ डेजिग्नेट किया जिसका नाम था प्रोलिफरेटिंग ट्राइब, है ना, जिनका नंबर बढ़ रहा है। जबकि दूसरी ओर कुछ ऐसी ट्राइब थी जिनके ऊपर despite all the measures that were taken as part of the developmental route, है ना, for the improvement of socio economic condition of the Indian tribals, ऐसी कुछ ट्राइब थी जिनके बीच में कोई असर देखने को नहीं मिल रहा था, उल्टे उनका नंबर जो है ग्रेजुअली डिक्लाइन कर रहा था या तो स्टैग्नेंट था, कोई ग्रोथ नहीं आ रही है। तो ये तो बहुत ही नेगेटिव ट्रेंड हुआ और इस तरीके की जो ट्राइबल ग्रुप है उनको इन्होंने टर्म से डेजिग्नेट किया जिसका नाम था डीपॉपुलेटिंग ट्राइब्स। अब ये जो पीवीटीजी का पूरा का पूरा एक स्कीम कह लीजिए या फिर एक पूरा कैटेगराइजेशन हम कह लेते हैं, है ना, वो डीपॉपुलेशन और डीपॉपुलेटिंग ट्राइब्स के कंसेप्ट के ऊपर बेस्ड है। ये जो डीपॉपुलेशन हो रहा है, ट्राइबल्स का नंबर गिरा या फिर स्थिर है, ग्रोथ नहीं हो रही है, इसकी वजह क्या है? इसकी बहुत सारी वजह, बायोलॉजिकल रीजंस हो सकते हैं, डिजीज का प्रिवलेंस हो सकता है, मैल न्यूट्रिशन हो सकता है, ठीक है, सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर्स हो सकते हैं, इलिटरेसी है, अनएम्प्लॉयमेंट है, न्यूट्रिशन नहीं मिल पा रहा है, दिक्कत है, बहुत सारे आयाम यहाँ पर उसके साथ जुड़े हुए हैं। अब इसी तरीके के जो ट्राइबल ग्रुप्स हैं उनके सेफगार्ड के लिए देखा गया कि ठीक है हमने शेड्यूल्ड ट्राइब को बनाया है, पर ये तो शेड्यूल्ड ट्राइब से भी ज़्यादा मार्जिनलाइज्ड है और इनको एक अर्जेंसी की ज़रूरत है, एक अर्जेंट हेल्प की ज़रूरत है, है ना। और तो इस तरीके से यहाँ पर इनके लिए जो कार्यक्रम को लाया गया वहां पर इनको कुछ एक्स्ट्रा मेजर्स के थ्रू प्रोटेक्ट करने की कोशिश की गई।
ठीक है। एक अगर मैं ये गोला बना देता हूं और इसके अंदर एक और गोला बना देते हैं और एक और सर्कल को यहाँ पर लेते हैं, तो ये आपकी ट्राइबल है जो कि एक सबसे ब्रॉड कैटेगरी है। अब इसके अंदर में जो डिसएडवांटेज सेगमेंट है, जो कि अलग अलग तरीके के इनजस्टिस या फिर बैकवर्डनेस का आ, शिकार रहे हैं सदियों से, उनको हम शेड्यूल ट्राइब का स्टेटस देते हैं, है ना, बशर्ते as per the ministry of tribal affairs that is MOTA, वो बी एन लोकुर साहब के 1965 के क्राइटेरिया के ऊपर स्टैंड करती हो तो ही हम देते हैं। पर असल में ऐसा होता है कि नहीं होता है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। क्या उन्हीं क्राइटेरिया जो कि बी एन लोकुर साहब ने दिए हुए हैं उसी के आधार पर यहाँ पर सबको ट्राइबल स्टेटस, ट्राइबल राइट मिल रहे हैं, या फिर रैंडमली यहाँ पर चीज़ें की जा रही हैं? आप अपने एक्सपीरियंस, अपने आसपास जो चीज़ों को देख रहे हो वो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और लास्टली यहाँ पर जो आपको देखने को मिलता है वो है पीटीजीज, या जिसको बाद में रीनेम कर दिया गया 2006 में एज पीवीटीजीज। ये सबसे ज़्यादा डिसएडवांटेज है, इनको सबसे ज़्यादा हेल्प की एक्चुअली यहाँ पर ज़रूरत है, ठीक है। और इस चीज़ को हम आपको समझाएं कि क्यों हेल्प की ज़रूरत है और सरकार क्या करने वाली, उससे पहले आपका जान लेना ज़रूरी है कि one of the last days, I think आज आप वीडियो को देख रहे हो और कल ये सेल खत्म हो जाएगी और हमारा नवंबर वाला जो बैच हमने खोला हुआ है the best and the biggest optional of anthropology, वो यहाँ पर बंद होने वाला है। So you have the deadline, sixteenth की जो डेडलाइन है, बैच भी बंद और साथ ही साथ सेल भी बंद हो जाएगी। तो if you are planning to step into the journey, जो UPSC लवासना तक की जर्नी है, सबसे सेफेस्ट, सबसे sound and most successful optional के साथ, जो सबसे शॉर्टेस्ट भी है, है ना, तो आपको रिवीजन का, आंसर राइटिंग का और बहुत सारी चीज़ों को करने का टाइम मिल जाता है, आपके ऊपर हेडेक कम होता है। स्टैटिक है तो आपको अलग अलग नोट्स नहीं बनाने हैं, like most of the subject जहाँ पे हर दिन कोई नई न्यूज़ आ रही है और दायरा कभी खत्म ही नहीं हो रहा है, है ना, एक्सपेंशन इतना है कि आप कभी उसको कॉपी नहीं कर सकते हो। तो बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं थर्टीन ट्रिपल नाइन में ड्यूरिंग द सेल, यानी कि कल तक आपको ये बैचेस मिल जाएंगे, along with test series, recorded lecture, value addition material, crux study material जो होता है, class note, PPT, handwritten notes, answer discussion, modules जो आपको दी जाती हैं, साइनॉप्सिस के साथ यहाँ पर जो प्रॉपर ट्रीटमेंट किया जाता है पूरे कोर्स का। बहुत सारी चीजें हैं, एक एक डिटेल बताऊंगा तो लंबा समय जाएगा। तो करना क्या है इन सारी चीजों को इस प्राइस पे पाने के लिए, कोड जो है यूएस लाइफ का या फिर जिसको हम अस लाइफ कहते हैं, आपको यूज करना है। अस लाइफ जब यूज करोगे तो बेस्ट डिस्काउंट studyiq के हर एक कोर्स पे मिल जाएगा, plus personalise guidance of the optional subject आपको एंथ्रोपोलॉजी की मिल जाएगी। और यही नहीं, आप सिर्फ ऑप्शनल पे नहीं, आप चाहो तो P2I के बैचेस में भी अगर आप जस्ट स्टेप इन करने वाले हो तो भी आपके पास अच्छा खासा मौका है। आप फाउंडेशन बैचेस में चाहे हिंदी, इंग्लिश, इंग्लिश किसी में भी पार्टिसिपेट करना चाहो तो अगेन आप यूएस लाइव का कोड इस्तेमाल करके ट्वेंटी टू ट्रिपल नाइन पे पा सकते हो इस चीज़ को। और यहाँ पर भी सेल डिसकंटिन्यू हो जाएगी सिक्सटीन को। So hurry if you are seeing this video, आपके पास टाइम काफी कम।
कोई भी तरीके की आपको असिस्टेंस चाहिए, हेल्प चाहिए, कुछ सवाल पूछने, कंफ्यूजन है, डाउट है, उसको आप क्लियर करा सकते हो। उत्कर्ष सिंह अंडरस्कोर हेयर, ये हमारे इंस्टाग्राम आईडी है। और फ्री मटेरियल द UPSC, खासकर Anthropology Optionals, क्विजेस और डेली अपडेट्स को आपको एसेस करना है तो यहाँ पर आप एंथ्रोपोलॉजी डिकोडेड बाय उत्कर्ष सिंह में हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हो, ठीक है। Now coming back to the thing that we were discussing, PVTG का जो सर्कल मैंने बनाया था आपको यहाँ पर भी देखने को मिल रहा है, है ना। नंबर्स की बात करते हैं तो उड़ीसा में the number of PVTG is maximum, that is 13, followed by Andhra Pradesh that is having around 12, Andhra Pradesh, Telangana. और यूपी उत्तराखंड जो बड़े राज्यों में अगर हम देखते हैं, apart from north eastern states and all, तो बड़े राज्यों में अगर आप देखते हो तो उत्तर प्रदेश उत्तराखंड ऐसे राज्य हैं जहां पर आपको एक एक पीवीटीजीज देखने को मिल रही है, ठीक है। तो ये चीज आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। उत्तर प्रदेश एंड उत्तराखंड, राजीव बक्सा का जो ग्रुप है, पहले जब ये कैटेगराइजेशन बना था तब वो अनडिवाइडेड था, है ना। अब आफ्टर डिवीजन आप कहोगे दोनों जगह पर आपको एक एक ट्राइबल ग्रुप देखने को मिल रहा है। ऑलराइट, चलिए पीवीटीजीज के बारे में सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर है, ये मैं पीपीटी को शेयर कर दूंगा, है ना, आपके साथ कि किस बेसिस पे पीवीटीजी को माना जाता है। एसटी को तो बीएन लोकुर के कमेटी के हिसाब से माना जाता है, पीवीटीजी हम कैसे डिसाइड करते हैं कौन है कौन नहीं है, उसको देखना है तो पिछली वाली स्लाइड पे सारी इंफॉर्मेशन दी है, you can easily access it on our Telegram channel that is Anthropology Decoded. अब स्कीम के बारे में हम थोड़ी सी चीज़ों को, जानकारियों को जान लेते हैं। एक होलिस्टिक टाइम फ्रेम के, होलिस्टिक अप्रोच के साथ हम यहाँ पर पीवीटीजीज का डेवलपमेंट करने वाले हैं। यानी ज़रूरी नहीं कि कोई एक ट्राइब हो वो किसी एक सिरे से कमज़ोर हो, है ना, उसकी जो डिसेबिलिटी है, डिसएडवांटेजेस हैं, या फिर जो डी ग्रोथ के फैक्टर्स हैं that may be multifaceted, social social हो सकते हैं, कल्चरल हो सकते हैं, इकोनॉमिक हो सकते हैं, है ना, काउंटलेस बायोलॉजिकल हो सकता है। मैल न्यूट्रिशन एक बड़ा रोल प्ले करता है कई सारी ट्राइबल्स की डी ग्रोथ जो ट्रेंड है उसमें। सो, हर तरीके से कंट्रोल करने के लिए यहाँ पर कोशिश को, एफर्ट्स को किया जाएगा और साथ ही साथ कन्वर्जेंस रहेगा कि कई बार क्या होता है ना कि आप स्कीम बनाते हो और कोई एक प्रोग्राम को आप इंप्लीमेंट करना चाहते हो, वहां पर दूसरी मिनिस्ट्री का वहां पर नॉट चाहिए या फिर किसी और मिनिस्ट्री का नॉट चाहिए, वो नहीं मिल पाता है। तो इससे होता क्या है, लंबे समय तक कोई भी स्कीम पॉलिसी हैंग करने लगती है, है ना। सब कुछ हो गया, प्रॉब्लम आपने आइडेंटिफाई कर ली, प्लानिंग कर ली, पॉलिसी बना ली, उसका एक इवेल्युएशन कर लिया, ग्राउंड असेसमेंट करा लिया, सारी चीज़ें हो गई, इंप्लीमेंटेशन के लिए वो तैयार है, आपने मंजूरी दे दी, एक और मंत्रालय है जिसकी मंजूरी चाहिए होगी उस प्रावधानों को इंप्लीमेंट करने के लिए, मे बी वहां से डिले हो, है ना, या फिर किसी भी वजह से वो मंजूरी नहीं मिल पाती है। तो after all the measures that have been taken, अच्छा खासा एक्सपेंडिचर करने के बाद बीच में एक तरीके से हैंग करने लगेगी वो स्कीम।
न फायदा मिला ट्राइबल्स को और न ही गवर्नमेंट की तरफ से जो एफर्ट थे वो वहां पर पूरे हुए, है ना। तो इस डीले को हटाने के लिए, कम करने के लिए हमने क्या किया है, इस स्कीम के अंतर्गत में कन्वर्जेंस कर दिया है ग्यारह अलग अलग तरीके के इंटरवेंशंस को, जिसको नौ मिनिस्ट्रीज जो है सरकार के अंदर की वो एक तरीके से साथ में मिलकर के संचालन कर रही होगी। और उसके अंदर बहुत सारी स्कीम्स है, कई सारी कॉमन स्कीम्स लाइक अगर आप देखते हो P M G S Y है, P M G A Y है यहाँ पर, ठीक है, जल जीवन मिशन एक्सेट्रा, इन सारी स्कीम्स को भी वहाँ पर रखा गया है। अपार्ट फ्रॉम दैट कई सारे ट्राइबल ग्रुप में, जस्ट लाइक अफ्रीका में तो एक अलग ही लेवल है सिकल सेल अनीमिया का, पर इंडिया में भी कई सारे ट्राइबल ग्रुप के बीच में malarial condition, sickle cell anaemia, ठीक है, ट्यूबरक्लोसिस, ये सारी डिजीज जो है वो काफ़ी ज़्यादा लीदल वे में वर्क कर रही हैं और पॉपुलेशन की डी ग्रोथ में रिजल्ट कर रही होती हैं। तो यहाँ पर जो आप देख रहे हो कि सिकल सेल अनीमिया है, ठीक है, सिकल सेल अनीमिया जो है उसके एलिमिनेशन के लिए, टीबी के एलिमिनेशन के लिए, हंड्रेड परसेंट इम्यूनाइजेशन के लिए, ठीक है, पीएम सुरक्षित मातृत्व जो योजना है आपके लिए, पीएम मातृ वंदना योजना जो आपके लिए बनाई गई है, पीएम पोषण एंड पीएम जनधन की जो स्कीम है, इसको भी यहाँ पर इंटीग्रेटेड वे में ट्राइबल्स के बीच में पहुंचाया जाएगा, है ना, so that a holistic development outlook can be done. और ये कितने, इससे बेहतर क्या मौका हो सकता है जब स्कीम को यहाँ पर एक्चुअली पीएम साहब जो है, देश के प्रधानमंत्री जो है, वो दो दिन के दौरे पे, है ना, और इस दो दिन के दौरे में सबसे पहले दिन वो क्या कर रहे हैं, वहां पर इन स्कीमों का वहां पर लॉन्च कर रहे हैं। चौबीस हजार करोड़ की जो स्कीम ट्राइबल्स के लिए है। और साथ ही साथ दूसरे दिन वो क्या करेंगे, जो आप देख रहे हो कि जनजातीय गौरव दिवस होता है, है ना, इसके अंतर्गत में कई सारी जगहों को वो विजिट कर रहे होंगे, खासकर जो बिरसा मुंडा जी के गांव के बारे में हमने बताया वहां पर भी विजिट करेंगे। आपको याद होगा बीते वर्षों जो देश की महामहिम राष्ट्रपति हैं, है ना, द्रौपदी मुर्मू जी, जो कि खुद एक ट्राइबल कम्युनिटी को बिलोंग करती हैं, वो भी, उन्होंने भी विजिट किया, ठीक है, उस गांव को। सो ये चीज़ काफ़ी ट्रेंड में है। और कई सारे अगर आप अपोजिशन का देखोगे या फिर कई सारे और लोग जो है पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं, दे आर बेसिकली सेइंग कि जो Government की या फिर आप कह सकते हो कि जो पार्टी है, है ना, गवर्नमेंट तो एक कॉन्स्टिट्यूशनल वे में हम बात करते हैं, जो पार्टी है भारतीय जनता पार्टी, उसकी एक अप्रोच है, क्योंकि पेनिट्रेट करने में काफ़ी उसको मुश्किल हुई है सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया और ईस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया में, है ना, और वहाँ पर आ, कई बार कोलिजन का सहारा लेना पड़ता है या फिर किसी और तरीके की टैक्टिक्स का यूज करना पड़ता है। एंड बेसिकली एक उसकी डोमिनेंस इन जगहों पे, दो जगहों पे अभी आपको देखने को नहीं मिल रही है। So in order to get it, gain it, है ना, उस फोर्ट को भी, जो फोर्ट है उसको बस्ट करके अपने परचम को वहां पर लहराने के लिए it is effort from the party कि वो बेसिकली इन स्टेप्स को पिछले बीते दो तीनों दो तीन साल से कर रहे हैं, और खासकर जब इलेक्शंस काफ़ी ज़्यादा नज़दीक है, है ना। आदिवासी समुदाय को, जो कि देश की पुराने सेंसस के हिसाब से 8.6 परसेंट हिस्सेदारी को रखते हैं, अभी अगर सेंसस होता है तो 9 परसेंट के ऊपर डेफिनेटली ट्रेंड्स हमें देखने को मिल रहे हैं। तो आप सोच सकते हो कि 140 करोड़ से ऊपर की पॉपुलेशन में 9 करोड़ एक बहुत बड़ा नंबर है, और एनी पार्टी अगर वो चाहेगी कि हाँ हमें ये भी हमारे एक वोट बैंक की तरह स्टैब्लिश हो सके, तो अलग-अलग पार्टियां वहाँ पर अफेक्ट करती है। तो कई सारे लोग इस चीज़ को भी एज अ, पॉलिटिकल मूव कह रहे हैं, but depending not depending upon whether it is a political move और नॉट, जो प्रोग्राम्स हैं, है ना, जो स्कीम्स है, अगर उसको सही तरीके से इंप्लीमेंट किया जाता है, एग्जीक्यूट किया जाता है, तो एटलीस्ट ट्राइबल्स का वहाँ पे वेलफेयर होगा, and that is all that matters for an anthropologist. Anthropology के लिए वही मायने रखता है, ठीक है। हम पॉलिटी से नहीं है, पॉलिटिकल साइंसेज हमारा फोर्टे नहीं है, या फिर कोई दूसरा, अ, जो विषय है वो हमारा फोर्टे नहीं है। हमें ट्राइबल्स के हितों की बात करनी होती है, ह्यूमन के डेवलपमेंट की बात करनी होती है, उनके इश्यूज की बात करनी होती है, and if get, if it gets fulfilled that is all that matters. तो ये चीज़ें होने वाली है। और जनजातीय गौरव दिवस जो आपको पता है, अ, टू एक तरीके से रिमेंबर द हीरोज, खासकर द ट्राइबल हीरोज वो the part of this freedom struggle that we had, है ना। आपने संथल रिबेलियन का नाम सुना होगा, 1857 के रिवोल्ट से जस्ट पहले वो शुरू होती है। और मुंडा रिबेलियन, जिसको यहाँ पर आगे अभी हम बैकग्राउंड की अगर बात करें बिरसा मुंडा जी की, तो 15 नवंबर को इनका जन्म होता है। हमने आपको बताया बंगाल प्रेसिडेंसी के रांची डिस्ट्रिक्ट में आता था वो छोटा सा गांव, है ना। और वहां से इन्होंने कई सारे ट्राइबल ग्रुप्स, खा-, खासकर जो मुंडास का ग्रुप है एंड ओराउन्स का ग्रुप है, उनको एक तरीके से लीड किया। जो कन्वर्जेंस हो रहे थे, जो अट्रोसिटीज हो रही थी from the side of the Britishers, जो खुंडखटी राइट्स वहां पर थे, है ना, कल्टीवेशन के जो आप देखते हो, उसके लिए जो इनको प्रॉब्लम्स हो रही थी, इन सारे लोगों ने मिल करके एक तरीके से वहां पर सिंगल फ्रंट, सिंगल लीडरशिप के अंतर्गत अटैक किया, है ना, ब्रिटिशर्स के खिलाफ। और जब ये मूवमेंट की शुरुआत हो रही थी तब इनकी उम्र सिर्फ 15 साल थी। और अगले 10 साल में, यानी कि जब नाइन्टीज़ के आसपास इन्होंने जब मूवमेंट को शुरू किया था तो इनकी उम्र 15 साल थी। और अलग-अलग लेयर्स में, अलग-अलग टाइम फ्रेम में इन्होंने 90 से 92 3 तक एक बार की जेल हुए, ठीक है। और उसके बाद क्रिसमस पे इन्होंने अटैक प्लान किया था, इसी समय के आसपास, अभी हम क्रिसमस के एक महीने की दूरी पे लगभग हैं, क्रिसमस के मौके पे किया था, बाद में पकड़े जाते हैं। एंड गुरिल्ला वॉरफेयर का बहुत अच्छा यूज़ कर रहे थे, है ना, मुंडा रेबिलियन के अंदर में। बाद में पकड़े जाते हैं, अरेस्ट किए जाते हैं और जेल के अंदर में इनकी मृत्यु होती है। वीर गति को एक तरीके से आप कह सकते हो प्राप्त होते हैं बिरसा मुंडा जी। तो इनका एफर्ट काफ़ी ज़्यादा रहा है इस पर्टिकुलर मूवमेंट में, और लंबे समय तक एक अनसंग हीरो की तरह ये रहे हैं हमारे देश के इतिहास में। पर अब इस तरीके के प्रोग्राम्स के अंतर्गत हम इनके ऊपर डेफिनेटली यहाँ पर फोकस कर रहे हैं। अदरवाइज जो हिस्ट्री वाले बच्चे हैं जिनका सब्जेक्ट होता है वो तो भले सुने रहते हैं, या फिर जहां पर भी अगर आप ट्राइबल स्टडीज को कर रहे हो, एंथ्रोपोलॉजी अगर पढ़ते रहोगे तो बिल्कुल इनके बारे में हमने सुना है। पर nation also needs to know, apart from the historians, anthropologist and other people, nation also needs to know the contribution of these unsung heroes, है ना। तो ये चीज़ यहाँ पर होने वाली है। और मार्च 3 में आप देख रहे हो इन्होंने मूवमेंट को स्टार्ट किया हुआ था और पच्चीस पच्चीस साल की उम्र में इनको फाइनली वहां पर जेल हुई। तो such was the contribution and the legacy of Birsa Munda ji. और इसी को हम एक तरीके से याद करने के लिए आ, एक ट्रिब्यूट के तौर पर इस 24,000 करोड़ की स्कीम को बिरसा मुंडा जी के जन्म दिवस के ऊपर ही लॉन्च कर रहे हैं। और साथ ही साथ क्या हो रहा है यहाँ पर, हमारे बैचेस का एंड भी हो रहा है, यानी कि जो नवंबर के बैचेस है, दिवाली बैचेस स्पेशल जो थे वो यहाँ पर बंद होने वाले हैं, सेल भी बंद होने वाली है। तो आपके पास अच्छा खासा मौका है, आप थर्टीन ट्रिपल नाइन में यूएस लाइव इस्तेमाल करके ज्वाइन कर सकते हो इफ यू वांट, है ना, अगर आप इंटरेस्टेड हो इस जर्नी में UPSC में। चलिए, so I hope this particular lecture and the legacy of Birsa Munda ji must have inspired you how at a such a tender age, जब आप मोस्टली स्कूलिंग के एजेस में होते हो, अभी आपने उस समय बोर्ड भी नहीं दिए होते हैं, उस समय इन्होंने एक इतने बड़े मूवमेंट को लीड किया और ब्रिटिशर्स के सामने एक बहुत ही बड़े चैलेंज को पोस्ट किया। So in the next lecture we'll be back with some more interesting videos that will be covering these legacy of our heroes, some physical anthropology part, maybe amber and amber, and of course the PYQ discussions and a lot other things to come. So we'll be stay tuned at the studyiq IAS Anthropology playlist. We'll meet you in some next video. Till then, thank you. Have a nice day. Signing off.
studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।